Hello guys, welcome to cook with Pratibha Shivhare. तो चलिए आज बनाते हैं हम लोग ब्रेड की मिठाई। फ्रेंड्स, ये मिठाई बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। आपको किसी party में अगर ये मिठाई बनाना है तो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। दस मिनट के अंदर आपकी डिलीशियस सी मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। क्योंकि हमने ब्रेड से बनाई है तो बहुत ही आसान होता है इसको बनाना और खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है। ये देखिए, देखने में बहुत टेम्पटिंग लग रही है। तो चलिए मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मिठाई बनाने के लिए मैंने ली है तीन ब्रेड की स्लाइस। आप लोग जितनी मिठाई बनाना चाहें उतनी ब्रेड की स्लाइस ले लें। एक ब्रेड से दो मिठाई बनकर तैयार हो जाती हैं। तो यहाँ पर ले लीजिए आप आधा लीटर दूध और इस दूध को आप पकने के लिए रख दीजिए। बस हमें इसको छः सात मिनट पकाना है हाई फ्लेम पर, तो पकते पकते काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। हमें दूध को थोड़ा सा गाढ़ा करना है, जैसे हम rasmalai के लिए करते हैं वैसे ही तैयार करना है इस दूध को। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा गर्म दूध लिया है, इसमें डाल देंगे अब कुछ केसर के धागे, ताकि हमारे दूध में एक अच्छा सा कलर आ जाए और केसर का फ्लेवर आ जाए। तो देखिए हमारा दूध पकते पकते काफ़ी गाढ़ा हो गया है। सात आठ मिनट में ही दूध काफ़ी गाढ़ा हो जाता है, क्योंकि हमने इसको चौड़े से बर्तन में रखा है पकने के लिए। अब इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। तो यहाँ मैं डालूंगी छः सात टीस्पून चीनी। आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी ले लीजिए। चीनी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और दूध को थोड़ी देर और उबाल लेंगे। अब डाल देंगे इसमें केसर वाला दूध और अब एक मिनट फिर से हम दूध को पकाएंगे चलाते हुए। अब देखिए दूध हमारा तैयार है। गैस को बंद कर देंगे और दूध को ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर ब्रेड को थोड़ा थोड़ा सा सेक लेंगे। पैन में घी लगाएंगे तवे में और थोड़ा सा हम ब्रेड को सेक लेंगे। आप लोग चाहें तो कच्ची ब्रेड से भी ये मिठाई बना सकते हैं, कच्ची ब्रेड से भी ये मिठाई बन जाती है। तो देखिए हमने थोड़ा थोड़ा सा ब्रेड को सेक लिया है। बस ज़्यादा बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है ब्रेड का। तो इसी तरीके से हमने सारी ब्रेड सेक ली हैं। ये देखिए दूध भी हमारा ठंडा हो गया है। अब इसमें थोड़ी सी हम ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। ये कटे हुए पिस्ता और बादाम है। अब देखिए दूध हमारा बिल्कुल तैयार है, ये ठंडा भी हो गया है। तो चलिए अपने ब्रेड के पीस को काटते हैं। अब ये मैंने कुकी कटर लिया है यहाँ पे। अब मैं इसी शेप की ब्रेड से पीस कट कर लूँगी।
आपके पास जो भी हो उसे आप पीसेस कट कर लीजिए। तो ये मेरे पास कुकी कटर है, इससे काट लीजिए। आपके पास अगर इस टाइप का नहीं है तो जो भी आपके पास हो, छोटी सी कटोरी हो या छोटी सी गिलसिया हो, ग्लास हो या किसी बोतल का ढक्कन हो, उससे भी आप काट सकते हैं ब्रेड की स्लाइस को। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर तीन ब्रेड से छः मिठाई के पीस काट लिए हैं और डबल डबल काटे हैं मैंने। जैसे ये हार्ट शेप के हैं जो, ये भी हमें हर पीस को डबल डबल करके ही रखना है, तभी हमारी मिठाई में थोड़ी सी थिकनेस दिखेगी और वो देखने में और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो ठीक है, हर पीस को डबल डबल करके ही हमें रखना है। ये देखिए मैंने स्टार शेप के और हार्ट शेप के ये पीसेस कट कर लिए हैं। तीन ब्रेड से मेरी छः मिठाई बनकर तैयार हो जाएंगी यहाँ पर। अब चलिए दूध तैयार है, ब्रेड तैयार है। तो इस दूध को अब अपने ब्रेड के ऊपर हम डालेंगे। दूध भी हमारा ठंडा हो गया है, तो अब हम दूध को ब्रेड के ऊपर धीरे धीरे करके डाल देंगे और ब्रेड को फिर दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इस तरीके से आपको पूरा दूध धीरे धीरे करके डाल देना है इन मिठाइयों के ऊपर। फ्रेंड्स, इस मिठाई का स्वाद बिल्कुल rasmalai की तरह लगता है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए हमने पूरा दूध इसके ऊपर डाल दिया है। अब बस इसको थोड़ी देर हम इसी तरह से छोड़ देंगे, लगभग दस मिनट के लिए। तो ये हमारी ब्रेड ना बहुत अच्छे से फूल जाएगी दूध में, तो फिर काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में। बस दस मिनट के बाद इसको आप थोड़ा सा और ड्राई फ्रूट के साथ गार्निश कर दीजिए, कटे हुए पिस्ता बादाम के साथ। ये देखिए हमने गार्निश कर दिया है मिठाई को। अब आप देख सकते हैं कि कितनी टेस्टी मिठाई दिख रही है यहाँ पर। फ्रेंड्स, खाने में ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनती है और बनाना तो आसान है ही, झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। किसी भी पार्टी में आप इसको बना सकते हैं। अभी तो न्यू ईयर आ रहा है, आप उस पार्टी में भी इस मिठाई को बनाइए। रेसिपी पसंद आई हो तो सबके साथ शेयर कीजिए और चैनल पर अगर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।